नमस्कार दोस्तों, आप सभी मित्रों का फिर से हमारे YouTube channel dksaini studypoint में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं PTET 4 years counselling के बारे में। तो जो भी विद्यार्थी BSc BEd अथवा BA BEd कर रहे हैं, जिन्होंने फर्स्ट काउंसलिंग का फॉर्म भर दिया है, और दोस्तों मैं आपको बता दूं उनका अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट भी आ गया है। अब बात करते हैं उन विद्यार्थियों की जिनको फर्स्ट काउंसलिंग के अंदर कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुई है या जिनको कोई भी कॉलेज नहीं मिली है। तो दोस्तों उनका एक सवाल है कि क्या सेकंड काउंसलिंग होगी, यदि सेकंड काउंसलिंग होगी तो कब होगी, कब से इसके फॉर्म भरे जाएंगे, क्या क्या जो भी प्रोसेस है, पूरी जानकारी दोस्तों मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूं और आपके क्वेश्चनों का जवाब भी मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और यदि आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों PTET 4 years अर्थात BSc BEd BA BEd वालों के लिए जो सेकंड काउंसलिंग होगी या नहीं होगी, उसके लिए दोस्तों मैं बता देता हूं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं प्रथम काउंसलिंग की जो रिजल्ट आया था वो आया था 18 नवंबर को। 18 नवंबर को इसका जो रिजल्ट है प्रथम काउंसलिंग का वो आया था। उसके बाद में जिन विद्यार्थियों को कॉलेज पसंद नहीं आई या जिन्होंने लिस्ट भरी थी, जैसे मान लो आपने 50 कॉलेज भरी और आपको 40वें नंबर की कॉलेज मिली, यदि वो कॉलेज में आप एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं तो आपने अपवर्ड मूवमेंट का फॉर्म लगाया कि 40वें नंबर से पहले वाली जितने भी कॉलेज हैं उनमें से कोई भी कॉलेज यदि आपको चाहिए तो आपने अपवर्ड मूवमेंट का फॉर्म लगाया होगा। तो दोस्तों अपवर्ड मूवमेंट का जो रिजल्ट है वो आ गया था 22 तारीख को। 22 तारीख को उसका रिजल्ट आ गया था। उसके बाद में अपवर्ड मूवमेंट के पश्चात जो आपको कॉलेज मिली थी उस कॉलेज के अंदर जो रिपोर्टिंग कराने का टाइम था वो था 27 नवंबर को। यहाँ पर आप देख सकते हैं 27 नवंबर तक। अब दोस्तों बात करते हैं 28, 29, 30 और 1 तारीख हो गई है। तो दोस्तों अभी तक द्वितीय काउंसलिंग की कोई सूचना नहीं है, लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि दूसरी काउंसलिंग जरूर होगी, क्योंकि हर बार की तरह इस बार भी जैसे काउंसलिंग होती आती है, first counselling, second counselling, third counselling, तो इस तरीके से अब की बार भी सेकंड काउंसलिंग होगी। तो जैसे ही सेकंड काउंसलिंग की सूचना आएगी तो मैं आपको तुरंत सूचित कर दूंगा, लेकिन उससे पहले आपको गलती नहीं करनी है। फर्स्ट काउंसलिंग के अंदर यदि आपने कम कॉलेज सेलेक्ट करी थी, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं जिन्होंने किसी ने 17 कॉलेज भरी है, किसी ने 30 ही कॉलेज भरी है, किसी ने 40, तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो कॉलेज है वो अब की बार भरनी है। और आपको कॉलेज यदि चाहिए, आप BSc BEd या BA BEd करना चाहते हैं तो आप ऑल राजस्थान जरूर करें। आपका को कॉलेज मिलनी चाहिए, क्योंकि आप BSc BEd और BA BEd उसके अंदर आप कर सकें। तो दोस्तों सेकंड काउंसलिंग की सूचना जैसे ही हम आपको मिल जाएगी जैसे ही कोई न्यूज़ हमारे पास आएगी तो सबसे पहले हम वीडियो बनाकर आपको सूचित जरूर करेंगे। तो दोस्तों आप अभी से ही हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को कर दीजिए अभी से लाइक और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग हैं हमसे जुड़ सके। और जैसे सेकंड काउंसलिंग की सूचना हमें मिलेगी हम तुरंत वीडियो बनाकर अपलोड करेंगे ताकि वो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों अब फिलहाल जो सेकंड काउंसलिंग है वो जल्द स्टार्ट होने जा रही है। जैसे सूचना होगी हम आपको तुरंत प्रोवाइड करा देंगे। तो दोस्तों फिलहाल आपको पता है कि अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट 27 तारीख तक जो रिपोर्टिंग आपको करवानी थी वो आपने करवा दी है। अब वो काउंसलिंग के अंदर जो रिपोर्टिंग का कार्य है वो चल रहा है। जैसे वो कंप्लीट होगा उसके बाद में सीटें कितने खाली रहेंगी, उसके बाद में जैसे ही प्रोसेस स्टार्ट होगा सेकंड काउंसलिंग का तो जैसे न्यूज आएगी हम आपको वीडियो बनाकर जरूर प्रोवाइड कराएंगे। तो दोस्तों चैनल से अभी से जुड़ जाइए, चैनल से जरूर जुड़े। चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कोई भी यदि क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपका धन्यवाद।